Hello everyone, welcome to blog. एक और वीडियो में आपका स्वागत करते हैं। I am Randhir Yadav, fourth year medical student at Samara State Medical University. एक और वीडियो में आपका स्वागत करते हैं और आज हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, क्योंकि नीट का एग्ज़ाम हो गया है, सभी बच्चे नीट का एग्ज़ाम दे दिए हैं और अब वो टाइम है जहाँ पर बच्चे डिसाइड करते हैं कि हाँ मुझे ड्रॉप लेना है या मुझे कहीं ना कहीं किसी यूनिवर्सिटी में सेटल्ड होना है एज ए प्राइवेट कॉलेज या as a MBBS abroad student. तो इस बारे में हम सबसे पहले बात करेंगे कि जो भी स्टूडेंट्स प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं उनका एक अलग ही क्राइटेरिया होता है, अलग ही एक काउंसलिंग के तरह से एक एडमिशन लेते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट MBBS abroad में एडमिशन लेते हैं उनका एक अलग ही तरीका होता है, अलग ही चीज़ों को फॉलो करना पड़ता है, क्योंकि MBBS abroad लेना और MBBS इन इंडिया लेना उसका बहुत ही फ़र्क पड़ जाता है। उसकी वजह यह है क्योंकि जब आप इंडिया में एडमिशन लेते हो तो आपको क्या होता है कि आपको वहाँ पर कॉलेज सेलेक्ट करना होता है कि मुझे इस इस कॉलेज में लेना है। आप प्राइस देखते हो कि उसका इतना ट्यूशन फ़ी, इतना ये है, इतना मेरा बजट है, तो उसमें आप लेते हो, आपको मिल जाता है, उसमें आपको सोचना नहीं पड़ता है। लेकिन जब आप MBBS abroad में इनरोल होते हो तो कई ऐसी चीज़ें होती है जिसमें आपको देख के बैठना होता है, या कई ऐसी चीज़ें होती है जो आपको सोच के चलना पड़ता है। तो उन सब चीज़ों को कैसे एक आउट आउट कट आउट करें और कैसे एक प्लेटफॉर्म पे लेके आकर और एक अच्छी यूनिवर्सिटी को चूज़ करें, इसके बारे में बात करेंगे। So let's begin the video from here. तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि बहुत पहले से Russia के अंदर दो तरह की यूनिवर्सिटीज़ होती थी, या मैं ऐसे बोलूँ कि एज अ लैंग्वेज बेस्ड यहाँ पर दो तरह की यूनिवर्सिटी थी जो कि पढ़ाई जाती थी। एक था या फुल्ली इंग्लिश मीडियम, जो कि आपका फर्स्ट ईयर से लेकर टिल लास्ट ईयर तक इंग्लिश मीडियम में होता था पूरा का पूरा कोर्स। लेकिन कुछ ऐसी यूनिवर्सिटी थी जो कि बाईलिंगुअल थी, इसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स Russia के अंदर नहीं आते थे। लेकिन उसका कुछ ना कुछ चेंजेस आते आते टाइम टू टाइम बहुत सारे चेंजेस आए Russia के अंदर और बहुत सारी यूनिवर्सिटी ने अपने बहुत सारे चीज़ों को चेंज किया है। तो आज के टाइम में जो है एनएमसी को फॉलो करते हुए बहुत सारी यूनिवर्सिटी ने अपना जो करिकुलम है, पढ़ाने का तरीका है, वो सब चीज़ों को चेंज किया है। तो यहाँ पर Russia के अंदर जो मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटी है वो अभी के टाइम में फुली इंग्लिश मीडियम में, कुछ ही ऐसी यूनिवर्सिटीज़ है जो कि इंग्लिश मीडियम में नहीं है। और मेरा ये कहना है कि जो भी यूनिवर्सिटी इंग्लिश मीडियम में नहीं है आपको उस यूनिवर्सिटी को नहीं चूज़ करना है। मेरा सीधा सीधा सा ये कहना है कि अगर आप बाईलिंगुअल यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हो या बाईलिंगुअल यूनिवर्सिटी में आप गलती से भी आप इनरोल हो गए हो तो आप ये समझो कि आपका जो डिग्री है वो इनवैलिड हो गया है, वो इंडिया में काम नहीं करेगा। उसकी वजह ये है, सबसे पहले एनएमसी कहती है कि जिस यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन ले रहे हो वो फुल्ली इंग्लिश मीडियम होना चाहिए। दूसरी चीज़ कि जिस यूनिवर्सिटी में आप एक बार इनरोल हो गए हो या जिस यूनिवर्सिटी में आप एक बार एडमिशन ले लियो दोबारा आप ट्रांसफ़र नहीं ले सकते। क्योंकि देखो, अगर आप ऐसा है कि मान लो फर्स्ट ईयर से लेकर टिल थर्ड ईयर तक आपका इंग्लिश मीडियम है, उसके बाद आप ऐसा सोच रहे हो कि हम किसी और यूनिवर्सिटी में ट्रांसफ़र ले लेंगे थर्ड ईयर के बाद, तो क्या होगा वहाँ पर आपका एनएमसी का जो रूल्स रेगुलेशन है वो वैलिड नहीं होगा, वो फेल हो जाएगा, फिर आपका यहाँ पर डिग्री इनवैलिड हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट पर हम बात करते हैं, यहाँ पर दो तरह की यूनिवर्सिटी, एक स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी, एक फेडरल यूनिवर्सिटी। तो दोनों यूनिवर्सिटी में डिफरेंस क्या है कई ऐसे यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसका बजट का डिफरेंस है और कई ऐसे यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ का सिटी का डिफरेंस है। अब दोनों यूनिवर्सिटी की हम बात करते हैं कि कैंपस किस तरह होता है। देखो, जहाँ तक जितने भी फेडरल यूनिवर्सिटी देखा हूँ उनकी कैंपस थोड़ी सी बड़ी है और आसपास होते हैं डिपार्टमेंट वगैरह। लेकिन स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी क्या होता है, इनके तरफ इनके अंदर बहुत सारे हॉस्पिटल्स होते हैं, बहुत सारे हॉस्पिटल्स होते हैं। और जो Russia के अंदर जो एजुकेशन सिस्टम है और जो मेडिकल सिस्टम है उसमें क्या आता है, अगर किसी भी पेशेंट को, अगर किसी भी पीपल को अगर कोई दिक्कत होता है, सबसे पहले नियर बाय पॉलीक्लिनिक में जाते हैं और पॉलीक्लिनिक से होते हुए फिर वो स्टेट यूनिवर्सिटी जो होते हैं या स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी जो होते हैं या मेडिकल पॉलीक्लिनिक वगैरह होते हैं वो उसमें जाते हैं। तो जो फ्लो पेशेंट्स होता है वो होते हैं लोकल हॉस्पिटल्स में। तो जो स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंदर होते हैं उनको ज़्यादा ही ये सब चीज़ों को देखने को मिलता है। और मेरा ऐसा मानना है कि जो स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी है और जो फेडरल यूनिवर्सिटी है, ऑलमोस्ट दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। दोनों एक लेवल पे अपनी जगह पे बहुत बेस्ट हैं। आप ऐसे समझो कि दो यूनिवर्सिटी हैं पर दोनों को जो जो फाइनेंशियल चीज़ें हैं वो एक सेंट्रल की तरफ से आती है, एक स्टेट की तरफ से आती है। लेकिन अगर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो आप Russia के अंदर बहुत सारी यूनिवर्सिटी है जो कि स्टेट यूनिवर्सिटीज़ है और वो टक्कर देती है फेडरल यूनिवर्सिटी के, और कई ऐसे यूनिवर्सिटी जो फेडरल की है वो टक्कर देती है स्टेट यूनिवर्सिटी की। तो आप ऐसे कॉमनली डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते कि कौन सी स्टेट यूनिवर्सिटी अच्छी है, कौन सी फेडरल यूनिवर्सिटी अच्छी है अच्छी है। वो डिपेंड करता है कि आप किस यूनिवर्सिटी को चूज़ कर रहे हो और कैसे चूज़ कर रहे हो, क्या क्राइटेरिया आप अपना यूनिवर्सिटी चूज़ करने के लिए सेट कर रहे हो, वो टोटली आप पे ऊपर डिपेंड करता है। अब नेक्स्ट पॉइंट पर हम बात करते हैं कि कभी भी आप जब यूनिवर्सिटी चूज़ करते हो Russia के अंदर तो क्या चीज़ों को ध्यान रखना होता है, हम इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले अगर आप Russia के अंदर एडमिशन लेना चाहते हो या Russia के अंदर आप MBBS करना चाहते हो तो बेसिक चीज़ सबसे पहले आप चूज़ करो कि आपका बजट क्या है। मैं बजट के बारे में हमेशा इसलिए बात करता हूँ क्योंकि देखो, अगर आपका फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा, बहुत अच्छा होता या अच्छा है या बहुत अच्छा होता तो आप क्या करते हैं, इंडिया में ही MBBS करते हैं as a private student, private medical college में। लेकिन आपका बजट अच्छा नहीं होने के कारण क्या कर रहे हो आप, क्या कर रहे हो, MBBS abroad में आ रहे हो और MBBS abroad में टॉप यूनिवर्सिटीज़ के चक्कर में आप क्या करते हो, एक ऐसे यूनिवर्सिटीज़ को चूज़ कर लेते हो जहां पर आपका बजट को हिला देता है, आपका बजट बिल्कुल ही ख़राब कर देता है। तो आप उन उस यूनिवर्सिटी से एक बार जाने से पहले सोच लो, क्योंकि अगर आपका फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब होगा ना तो आप अपने स्टडी पे और भी चीज़ों पे फोकस नहीं कर पाओगे। सबसे मेन प्रॉब्लम ये है। दूसरी प्रॉब्लम है कि अगर आप एक बार बजट को सेट कर लेते हो कि मेरा बजट इतना है, तो आप उस यूनिवर्सिटी के जितने भी लिस्ट है यूनिवर्सिटीज़ के, उस यूनिवर्सिटी को आप चूज़ करते हो, फिर मार्कआउट करते हो कि ये यूनिवर्सिटीज अच्छी है, इसमें ये है, इसमें ये, इसमें ये है। फिर कुछ सम ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ को आप चूज करके उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पे आप आते हो कि उसका आप देखो कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है। जैसा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो उस यूनिवर्सिटी में एजुकेशन सिस्टम भी काफ़ी अच्छा होगा। नेक्स्ट पॉइंट पे हम बात करते हैं कि नेक्स्ट देखते हैं उस यूनिवर्सिटी में कि जो इंटरनेशनल स्टूडेंट का फ्लो है वो कैसा है, कि मतलब कितने साल से उस यूनिवर्सिटी में फ्लो है या कितने साल से इंटरनेशनल स्टूडेंट उस यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं।
और चौथा मेन पॉइंट ये है कि वो यूनिवर्सिटी कितनी पुरानी है। देखो, पुराना होने का एक इम्पोर्टेंस ये होता है कि किसी भी, कोई भी यूनिवर्सिटी अगर पुराना है, बहुत ज़्यादा पुराना है, तो वो क्या होता है कि उनका जो एजुकेशन सिस्टम होता है ना वो काफ़ी अच्छा होता है। एक एग्ज़ाम लेने का पैटर्न, टीचिंग पैटर्न, उनका प्लेटफॉर्म जिसमें बच्चों को पढ़ाते हैं, जिसमें अपना सारा जो शेड्यूल डालते हैं वो काफ़ी अच्छा होता है। तो आप एक पैटर्न वे में स्टडी करते हो तो मतलब आपको ऐसा लगता है कि हाँ, आपका जो सिलेबस है या आपकी चीज़ें हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से कवर कर रही है और यूनिवर्सिटी हर एक चीज़ को अच्छे तरीके से पढ़ा रही है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है अगर आप अगर आप यूनिवर्सिटी को चूज़ कर रहे हो। और मेरा ये मानना है कि जब भी आप यूनिवर्सिटी को चूज़ करो, वाइजली चूज़ करो, किसी एजेंट, किसी स्टूडेंट या किसी के मोटिवेशनल स्पीकर की तरह ना आप उसको ऐसे नहीं ले लो कि हाँ वो भैया बहुत अच्छे से बोल रहे थे तो मैं उसके हिसाब से ले लूँ, या वो एजेंट्स अच्छे से बोल रहा था, वो बहुत पोलाइटली बहुत स्मूथ वे में बोल रहा था, उसका एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा लग रहा था तो मैंने ले लिया। बहुत अच्छे तरीके से सोच लो, समझ लो, क्योंकि एक बार जब यूनिवर्सिटी अगर चूज़ करने के बाद अगर आप वहाँ पर फंस गए हो ना, उसके बाद आपको कोई नहीं बचा सकता। मैं हूँ, कोई भी बंदा हो, नहीं बचा सकता है। उसकी वजह ये है क्योंकि एक बार अगर वो यूनिवर्सिटी आपके हिसाब से सूट नहीं करता है ना, तो फिर वापस आपको घर जाना पड़ जाएगा। कई ऐसे स्टूडेंट्स को मैंने देखा है कि घर जाते हैं, उसकी वजह ये होती है कि जो चॉइस होता है, जो यूनिवर्सिटी में वो चूज़ करना चाहते हैं, जो बजट में वो आना चाहते थे, वो बजट उसको नहीं मिल पाता है, फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब हो जाता है, यूनिवर्सिटी बाइलिंगुअल निकल जाती है, या ऐसा बोलो कि एनएमसी के हिसाब से वो यूनिवर्सिटी सूट नहीं कर रहा होता है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है। फिर भी अगर आपको Russia के अंदर एडमिशन लेना है या एडमिशन लेने का सोच रहे हो या यूनिवर्सिटी चूज़ करने में दिक्कत हो रही है, आप मुझे कमेंट करके पूछो, मेरा नंबर दिया हुआ है डिटेल में, आप मुझे टेक्स्ट करके पूछ लो, मैं आपको आ, कैसे यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट करते हैं, क्या क्राइटेरिया रखना चाहिए एक अच्छी यूनिवर्सिटी चूज़ करने के लिए, मैं उसके बारे में बताऊंगा। और this is all about videos. Video अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। And see you in the next video. Bye bye.